नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
14 दिसंबर को भूख हड़ताल पर रहेंगे किसान। दिल्ली सीमा पर लगातार सत्रह दिनों तक आंदोलन कर रहे किसानों ने 14 दिसंबर को भूख हड़ताल का बड़ा ऐलान किया है। बता दें, इस बीच खबर आ रही है कि अगले 24 से 40 घंटे के बीच किसानों और सरकार के बीच अगले दौर की बैठक हो सकती है। बता दें, संयुक्त किसान आंदोलन के नेता कमलप्रीत सिंह पन्नू ने बताया, सभी किसान संगठनों के प्रतिनिधि और अध्यक्ष स्टेज पर चौदह तारीख को अनशन पर बैठेंगे। अपनी माताओं और बहनों से इस आंदोलन में शामिल होने का आह्वान करते हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार आने वाले कुछ दिनों में मौसम में बदलाव महसूस होगा। बता दें, रविवार से न्यूनतम तापमान में वृद्धि दर्ज की जाएगी, जो लगभग 16 दिसंबर तक रह सकती है। बता दें 14 दिसंबर के बाद से राज्य के अलग अलग हिस्सों में बारिश की संभावना है। इस दौरान झारखंड के मध्य, दक्षिणी और उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं कहीं पर गर्जन के साथ बारिश की संभावना है। बता दें, रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, रामगढ़, पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार समेत आसपास के जिलों में बारिश होगी। 16 दिसंबर तक राज्य में बारिश की संभावना बनी रहेगी। झारखंड में आठ लाख परीक्षार्थी देंगे रेलवे की परीक्षा। भारतीय रेलवे ने कोरोना काल में देश भर में एक लाख चालीस हज़ार छः सौ चालीस लोगों को नौकरियाँ देने का फैसला लिया है। बता दें, इनमें से लगभग पच्चीस हज़ार रिक्तियाँ झारखंड में हैं। इन रिक्तियों के लिए प्रदेश से सात लाख सत्तर हज़ार नौ सौ उन्नीस अभ्यर्थी ने आवेदन किया है। इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके लिए रेलवे भर्ती बोर्ड पंद्रह दिसंबर से तीन चरणों में परीक्षाएँ आयोजित करने जा रहा है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने परीक्षा के लिए नियम कानून तय कर दिए हैं। प्रवेश पत्र 11 दिसंबर की शाम चार बजे के बाद से रेलवे बोर्ड की वेबसाइट से डाउनलोड होना शुरू हो गया है। बता दें, परीक्षार्थी वेबसाइट से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। रांची में बिजली उपभोक्ताओं पर 25 करोड़ का बकाया। राजधानी रांची के उपभोक्ताओं पर बिजली विभाग का 25 करोड़ रुपए का बिजली का बिल बकाया है। बता दें, इस बकाये की वसूली नहीं हो पा रही है। बिजली विभाग ने पिछले दो महीने तक कनेक्शन काटो अभियान चलाया, लेकिन इस अभियान के बाद भी अभी बकाया बिल की वसूली नहीं हो पाई है। इसे लेकर महाप्रबंधक ने सभी विद्युत आपूर्ति डिवीजन के कार्यपालक अभियंताओं के साथ बैठक किया है। हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने से सुप्रीम कोर्ट का इनकार। नियोजन नीति मामले में सुप्रीम कोर्ट ने झारखंड हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। बता दें, शनिवार को शीर्ष कोर्ट में नियोजन नीति पर हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान पंचायत सचिव नियुक्ति को लेकर सुस्मिता कुमारी के ओर से नियोजन नीति पर झारखंड हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने की मांग की गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने स्थगन आदेश देने से इनकार कर दिया।
14 दिसंबर को सूर्य ग्रहण। साल 2020 का अंतिम सूर्य ग्रहण 14 दिसंबर को लगेगा। बता दें, ग्रहण काल में सूर्य आंशिक रूप से ढका हुआ रहेगा, इस कारण इसे खंडग्रास सूर्य ग्रहण माना जाएगा। करीब पाँच घंटे तक के लिए लगने वाला खंडग्रास सूर्य ग्रहण भारतीय समय के अनुसार शाम सात बजकर चार मिनट से आरंभ होगा, जो कि मध्य रात्रि बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। बता दें, ज्योतिष डॉक्टर एस के घोषाल के अनुसार सूर्य ग्रहण का असर भारत पर नहीं पड़ेगा। घोषाल के अनुसार खंडग्रास सूर्य ग्रहण का स्पर्श काल संध्या सात बजकर चार मिनट है। चौदह दिसंबर से Ranchi Bokaro steel city passenger train चलेगी। रांची नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस और रांची लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस के ऐलान के बाद शनिवार को रेलवे ने रांची से बोकारो के बीच चलने वाली Ranchi Bokaro steel city passenger train को भी चलाने का ऐलान कर दिया है। बता दें, ये ट्रेन नियमित चलेगी क्योंकि स्पेशल ट्रेन की तरह रेलवे ने इस ट्रेन के चलने की कोई अंतिम तारीख जारी नहीं की है। ये ट्रेन 14 दिसंबर से रांची और बोकारो के बीच रोज चलेगी। झारखंड में पांचवी कक्षा तक चालीस हज़ार सात सौ अठहत्तर बच्चे ड्रॉप आउट। सरकारी स्कूलों में नामांकित बच्चों की शिशु पंजी तैयार करने को लेकर कराए जा रहे सर्वे में कक्षा पाँच तक चालीस हज़ार सात सौ अठहत्तर बच्चे ड्रॉप आउट पाए गए हैं। इनमें ऑनलाइन क्लास का लाभ भी नहीं मिल रहा है। बता दें, इनमें से बीस हज़ार पचासी छात्र और बीस हज़ार छः सौ अठहत्तर छात्राएँ सम्मिलित हैं। अन्य कक्षाओं का सर्वे जारी है। बताया जाता है कि अब तक की जानकारी के अनुसार गिरिडीह में सबसे अधिक छः हज़ार नौ सौ अड़तीस तथा लातेहार में सबसे कम एक सौ चौरासी बच्चे ड्रॉप आउट पाए गए हैं। झारखंड में एक सौ नवासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ छियासठ है, जबकि एक लाख आठ हज़ार सात सौ इकसठ लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ पंचानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या अंठानवे लाख संतावन हज़ार तीन सौ अस्सी है, जबकि तिरानवे लाख छप्पन हज़ार आठ सौ उनासी लोग स्वस्थ हुए और एक लाख तैंतालीस हज़ार पचपन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस तीस हज़ार तीन सौ चौवन मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस तीन लाख चौवन हज़ार नौ सौ चार है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस सोलह सौ दस है। राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा आज। राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा प्रारंभिक चरण रविवार को होगी। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने परीक्षा की तैयारी पूरी कर ली है। परीक्षा को लेकर राज्य में छत्तीस केंद्र बनाए गए हैं, जहां लगभग छह हजार परीक्षार्थी सम्मिलित होंगे। गढ़वा के दुर्जन गाँव में आदिवासी महिला के साथ दो युवकों ने किया सामूहिक दुष्कर्म। झारखंड के गढ़वा जिला अंतर्गत रामकंडा थाना क्षेत्र के दुर्जन गाँव की एक आदिवासी महिला के साथ गाँव के ही दो युवक द्वारा सामूहिक दुष्कर्म किए जाने का मामला सामने आया है। युवकों द्वारा दुष्कर्म की घटना को अंजाम देने एवं महिला के साथ मारपीट की घटना का वीडियो भी बनाकर उसे वायरल किया। बता दें, यह घटना 9 दिसंबर 2020 की रात की बताई जा रही है।
पश्चिम बंगाल में वर्ष 2021 में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी के हर नेता ताल ठोक रहे हैं। बता दें, इसी कड़ी में केंद्रीय आदिवासी मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा बंगाल में भारतीय जनता पार्टी की बहुमत के साथ सरकार बनाने की बातें कह रहे हैं। श्री मुंडा ने कहा कि बंगाल की जनता बहुत आक्रोश में है। बंगाल की जनता यह देख रही है कि वहां की सरकार किस तरह लोगों के साथ अन्याय कर रही है। जगह जगह बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है। ये लोकतंत्र के लिए दुर्भाग्य है। दीदी बाड़ी से दीदिया होगी आर्थिक रूप से स्वावलंबी, बसंत सोरेन। विधायक बसंत सोरेन ने दुमका के मसलिया प्रखंड क्षेत्र के जामबाद गांव में शनिवार को दीदी बाड़ी योजना का शुभारंभ किया। मौके पर विधायक ने कार्यक्रम में उपस्थित दीदियों को संबोधित करते हुए कहा कि दीदी बाड़ी योजना झारखंड सरकार के महत्वाकांक्षी योजना है, जिसमें दीदियों को पोषण के साथ साथ आर्थिक स्वावलंबी भी बनाने में मदद करेगा। उन्होंने कहा कि मसलिया में कुल उनतीस सौ दीदी बाड़ी योजना का लक्ष्य है। तंबाकू पदार्थ की बिक्री को लेकर छापेमारी अभियान पलामू उपायुक्त। प्रतिबंधित पान मसाला तथा तंबाकू पदार्थ के बिक्री पर पूर्ण रूप से रोक लगाने को लेकर पलामू जिले में व्यापक छापेमारी अभियान चलाया जाएगा। इसे लेकर पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने सभी अनुमंडल पदाधिकारी को निर्देश दिया है कि वे अपने अपने क्षेत्र में छापेमारी अभियान चलाकर प्रतिबंधित पान मसाला तथा तंबाकू पदार्थ के बिक्री पर पूर्ण रूप से रोक लगाना सुनिश्चित कराएं। किसानों का पचास हजार तक कृषि ऋण माफी पर 30 दिसंबर तक निर्णय। राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख शनिवार को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गिरिडीह जमुआ का औचक निरीक्षण किया तथा मरीजों से पूछताछ की। मरीजों ने कहा कि इस अस्पताल में महिला चिकित्सा का अभाव है। साथ ही साथ कृषि विभाग के संदर्भ में लोगों ने बीज वितरण में गड़बड़ी की शिकायत भी की। मंत्री ने कहा कि इस संदर्भ में वे कृषि विभाग के डायरेक्टर को जांच का आदेश देंगे। इस दौरान उन्होंने पत्रकारों से कहा कि राज्य सरकार ने कृषि ऋण योजना के तहत 2000 करोड़ रुपए बजट में उपलब्ध कर रखा है। किसानों को पचास हजार रुपये तक कृषि ऋण माफ किया जाएगा। किसानों का ऋण माफी की प्रक्रिया में है, तीस दिसंबर तक निर्णय हो जाएगा। गुमला जिला स्थित सिसई थाना के रेडवा गांव में शुक्रवार की रात 12 बजे शादी समारोह में गोली चली है। इसमें एक दर्जन लोग घायल हुए हैं, जिसमें तीन लोगों की स्थिति गंभीर है। बता दें, गोली चलाने वाले अवधेश साहू की ग्रामीणों ने जमकर पिटाई कर दी। इसी बीच अवधेश के दोस्त ग्रामीणों से बचा कर ले गए। गुमला सदर पुलिस अस्पताल पहुंचकर घायलों का बयान लेने में जुट गई है। मेडिकल कॉलेजों में नियुक्ति शुरू। स्वास्थ्य विभाग ने पलामू, हजारीबाग तथा दुमका स्थित तीनों मेडिकल कॉलेजों में नेशनल मेडिकल कमीशन द्वारा गिनाई गई कमियों को दूर करने के लिए रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके तहत तीनों मेडिकल कॉलेजों में 22 विभागों में कुल एक सौ उनसठ पदों पर नियुक्ति की जाएगी। पचहत्तर हजार रुपये मानदेय पर तीन वर्षों पर होने वाली नियुक्ति के लिए इक्कीस और बाईस दिसंबर को नामकुम के आरसीएच कैंपस स्थित इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ में वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन किया गया है।
झारखंड के 25 विधायक जल्द लाएंगे चमचमाती कार। झारखंड विधानसभा में जीतकर पहुंचे विधायकों में से 25 के पास जल्द ही नई कारें होंगी। बता दें, इन विधायकों ने नई कार के लिए बहुत पहले ही ऋण स्वीकृति करने का आग्रह किया था, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण आर्थिक परेशानियों को देखते हुए पहले ही कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए गए थे। अब सरकार के खजाने में जैसे जैसे राशि आ रहे हैं, प्रतिबंधों को हटाया जा रहा है। इसी क्रम में विधायकों को कार लोन देने के लिए तीन करोड़ रुपए के आवंटन को स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। राज्य में पुलिस सेवा में ही वरीय अधिकारियों को दी जा सकती है नक्सल विरोधी अभियान की कमान। राज्य में नक्सलियों से निपटने के लिए अब केंद्रीय बल के अधिकारी नहीं बल्कि राज्य पुलिस सेवा के अधिकारियों को कमान मिल सकता है। इससे संबंधित प्रस्ताव सरकार के स्तर पर विचाराधीन है। बता दें, प्रस्ताव तैयार किया गया है कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल व सीमा सुरक्षा बल के अधिकारी जो नक्सल विरोधी अभियान में बलों का नेतृत्व करते हैं, उनके राज्य में रहने के दौरान यहाँ के डीएसपी स्तर के अधिकारी भी अभियान के लिए प्रशिक्षित हो चुके हैं और अभियान की कमान संभालने की क्षमता रखते हैं। 15 दिसंबर से संताल प्रवास पर बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी 15 दिसंबर से संताल परगना के 10 दिवसीय प्रवास पर रहेंगे। बता दें, 23 दिसंबर तक संताल प्रवास के दौरान वे इस प्रमंडल से जुड़े सभी जिलों का दौरा करेंगे और कार्यकर्ताओं से संवाद करेंगे। भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष विनोद शर्मा ने बताया कि बाबूलाल मरांडी 15 दिसंबर को साहिबगंज, 16 को दुमका, 17 को गोड्डा, 18 को जामताड़ा, 19 को पाकुड़, 20 को गोड्डा, 21 को देवघर, 22 को जामताड़ा, 23 दिसंबर को दुमका जिला में पार्टी द्वारा आयोजित विभिन्न कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे। 16-18 दिसंबर को नर्सिंग प्रवेश परीक्षा। इस वर्ष नर्सिंग एएनएम, जीएनएम तथा बीएससी नर्सिंग प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड आधारित होगी। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के अनुसार परीक्षाएं रांची के विभिन्न केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी 15 दिसंबर तक प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 16 से 17 दिसंबर तक आयोजित की जाएगी, जबकि 20 दिसंबर को इसका परिणाम जारी होगा। राज्य में मोबाइल धान क्रय केंद्र की होगी व्यवस्था। मंत्री। राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कृषि बजट को लेकर हजारीबाग में जनप्रतिनिधियों, किसान प्रतिनिधियों और विभागीय वरीय पदाधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में कई सुझावों पर चर्चा की गई। धान अधिप्राप्ति के बाबत पूछे गए सवाल के जवाब में मंत्री ने कहा कि व्यवस्थाएं बन रही है, जल्द ही किसानों से धान खरीदे जाएंगे। उन्होंने कहा कि पिछले वर्ष की तुलना में तीन गुना अधिक धान की खरीदारी की जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि जरूरत पड़ने पर मोबाइल धान अधिप्राप्ति केंद्र प्रारंभ किया जाएगा।
निजी स्कूलों के शिक्षक ने निकाला शांति मार्च। पाकुड़ जिले के निजी स्कूलों के सैकड़ों शिक्षकों एवं कर्मियों ने शनिवार को अपनी पांच सूत्री मांगों को लेकर शांति मार्च निकाला। झारखंड प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के बैनर तले शिक्षकों एवं कर्मियों ने स्थानीय रानी ज्योतिर्मयी स्टेडियम से शांति मार्च निकाल कर मुख्य पथ से समाहरणालय पहुंचे और डीसी कुलदीप चौधरी को मांगे से संबंधित ज्ञापन सौंपा है। आवश्यक सूचना, कंबल वितरण शुरू कर दिया गया है। कंबल आपके घरों तक फ्लिपकार्ट के द्वारा डिलीवरी की जाएगी। तो इच्छुक और पात्र व्यक्ति अपना गरीबी का वीडियो बनाकर अपने आधार कार्ड के फोटोकॉपी के साथ चैनल का व्हाट्सएप नंबर सत्तर तैंतीस जीरो छब्बीस आठ सौ बहत्तर पर भेज दे, जिससे कि आपके गांव के एड्रेस तक फ्लिपकार्ट के द्वारा कंबल पहुंच सके। धन्यवाद। तो चैनल पर यदि आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें।